तो ले आया हूँ एक और न्यू वीडियो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 5 ऐसी घातक एप्स के बारे में जो आपको अपने मुबाइल में लाजमी के लाजमी अभी इंस्टाल कर लेनी चाहिए ये कौन सी एप्स हैं वो तो वीडियो में आगे चलके बताऊंगा लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बता दूँ अगर आप मेरे इस चैनल पर न्यू है और भी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बात करते हैं लिस्ट की पहले नंबर की एप की इस एप का नेम है multiple screen browser ये basically दोस्तो एक multitasking एप है जिसकी मदद से आप लोग at the same time multiple browsing कर सकते हैं for example दोस्तो अगर आप कोई article भी read करना चाते हैं या दोस्तो आप चाते हैं कोई video भी देखना तो आप इस browser की मदद से वो कर सकते हैं इदर आपको चार screen देखने को मिल जाती है मतलब आप चार different किसम की दोस्तो browsing कर सकते हैं तो काफी दोस्तो ये घातक application है अगर आप चाते हैं multiple browsing करना at the same time तो इस application को definitely try कर सकते हैं तो बात करते हैं list की next application की इस application का name है pin locker basically दोस्तो ये एक locker app है जिसकी मदद से आप अपने mobile की apps को lock कर सकते हैं उसके इलावा दोस्तो आप अपने mobile को lock कर सकते हैं लेकिन दोस्तो इस application की मदद से आप अपनी mobile की apps को जब lock करेंगे ना तो आपको एक different experience देखने को मिलने वाला है तो वो क्या experience है different तो सबसे पहले आपने क्या करना है आपने इस app को open करना है एप को open करने के बाद आपने set now पे क्लिक करना है set now पे क्लिक करने के बाद इदर से आपने कोई भी theme को choose कर लेना है तो मैं इदर से new pin set कर देता हूं उसके बद अपने start setting पे क्लिक कर देना है अब दोस्तों इदर आपको circle में different number देखने को मिल जाते हैं तो आपने जो भी password रखा है वो circle से number आपने choose कर लेने हैं तो मैंने इदर से 1 रखा था, उसके बाद 2 रखा था, उसके बाद 3 रखा था उसके बाद 4 रखा था, 4 रखने के बाद दोस्तों आपका pin इदर set हो चुका है उसके बाद दोस्तों आपने कोई भी इदर recovery email दे देनी है तो मैंने इदर से recovery email दे दी और उसके बाद done के button पे click कर दिया done के button click करने के बाद आपने इसको cut कर देना है उसके बाद दोस्तों जितने भी आपके मुबाइल में एप्स होंगी वो आपके सामने आ जाएंगी तो जिस भी एप को आप लॉक करना चाते हैं सिंपल आपने उसको सेलेक्ट कर लेना है For example दोस्तों इधर से मैं WhatsApp को लॉक करना चाता हूँ या यह क्या लगाव है जस्त आपको ही पता होगा कि आपने पासवर्ड सेट किया है और इसको किस तरह अपन करना और दोस्तों उसके इन्टर कर सकते अगर कूशिक कर सकते तो अगर वो wrong password लगाएगा तो ये application उसकी selfie ले लेगी तो आपने simple इस app को open करना है एप को open करने के बाद captured intruders में जाना है तो इदर आपको उस बंदे की selfie मिल जाएगी उस बंदे की picture मिल जाएगी जो भी आपके mobile में गुसने की कोशिश करेगा और दोस्तो उसको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा जो आपके mobile को open कर रहा होगा कि इस application ने उसकी picture ले लिया है उसके इलावा दोस्तो अगर आप customization में जाते हैं तो इदर आपको different wallpaper और theme देखने को मिल जाते हैं तो जो भी आपको पसंद है वो आप इदर से lock पे set कर सकते हैं तो काफी दोस्तो कमाल की application है अगर आप अपने data को secure करना चाते हैं तो इस app का definitely use कर सकते हैं तो बात करते हैं list की next app की इस app का name है data li बहुत से लोग नीचे मुझे comment box में पूछ रहे होते हैं हमें कोई ऐसी app बताओ जिसकी मदद से हम अपने internet को save कर सके हम अपने internet को बचा सके तो दोस्तो इस application की मदद से आप लोग अपने internet को बचा सकते हैं तो सबसे पहले आपने क्या करना है आपने इस app को open करना है एप को open करने के बाद आपको इदर एक option देखने को मिलता है setup data saver का आपने इसको on कर देना है इसको on करने के बाद आपको इदर multiple option देखने को मिल जाते हैं जैसे के manage data का अगर आप manage data पे click करेंगे तो इधर आपको आपके internet का complete statistic देखने को मिल जाएगा उसके इलावा दोस्तो अगर आप scroll down करेंगे तो आपके mobile में जितनी भी app हैं, कौन सी app, कितना data आपका consume कर रही है वो आपको इधर देखने को मिल जाएगा उसके लावा अगर आप back आते हैं, आपको इधर option देखने को मिलता है daily limit का दोस्तो ये option मुझे काफी कमाल का लगा इस option की मदद से आप लोग अपने mobile पे daily limit अपने internet की set कर सकते हैं for example दोस्तो मैं इधर 100MB कर देता हूँ उसके बाद automatically block data पे on कर देता हूँ और इधर से set a daily limit select कर लेता हूँ अब होगा क्या, जैसी मैं 100MB कंजूम कर लूँगा तो मेरा data automatic off हो जाएगा 100MB से उपर मेरा internet कंजूम नहीं होगा तो अगर आप चाते हैं अपने data को save करना तो आप इधर से limit भी set कर सकते हैं उसके इलावा एक और option आपको मिलता है bed time mode का अगर आप इसमें जाते हैं तो इधर आप अपना bed time mode set कर सकते हैं उस time दोस्तो जितनी भी आपके background में app ओंगी वो off हो जाएगी for example दोस्तो मैं 11 से सुबा 6 तक सोता हूँ तो आपने simple इधर से turn on bed time mode कर देना है तो आप 11 से 6 में कोई भी app मेरे internet data को consume नहीं करेगी उसके बाद दोस्तो एक और option इधर आपको देखने को मिल जाता है bubble tracker का यह option दोस्तो personally तोर पे मुझे बहुत ज़्यदा पसंद आया अगर आप इस option का use करते हैं तो आप अपना real time internet data की consuming को देख सकते हैं वो किस तरह देखेंगे simple आपने bubble tracker को open करना है open करने के बद आपने show bubble पे click कर देना है जैसी आप show bubble पे click करेंगे तो एक bubble आपके सामने आज आएगा अब दोस्तो होगा क्या किसी भी आप app को open करेंगे तो वो app आपका जितना data consume कर रही होगी वो आपको इधर देखने को मिल जाएगा आप real time data ले सकते हैं अपने internet का के कौन सी app आपका कितना data consume कर रही है तो दोस्तो काफी handy application है अगर आप अपने internet data को save करना चाते हैं इंटरनेट data को बचाना चाते हैं तो इस app का आप definitely use कर सकते हैं तो बात करते हैं list की next app की इस app का name है bore button अगर दोस्तो आप लोग bore हो रहे हैं घर में तो यह application आपके लिए है इस application में आपको 100 of games देखने को मिल जाती हैं जिसको आप play कर सकते हैं अगर दोस्तो आप कोई game एक दो minute play करते हैं और आपको पसंद नहीं आई आप उस game से bore हो रहे हैं तो आपने simple क्या करना है आपको एक red color का button आ रहा होगा आपने simple इस पर click करना है तो दोस्तो 100 of games इस application में आपको देखने को मिल जाती हैं अगर आप किसी भी game से bore होते हैं simple आपने red color के button पर click करना है तो new game play हो जाएगी उसके इलावा दोस्तो अगर आप three line पर click करते हैं तो इधर आपको recently played में देखने को मिल जाती हैं वो games जो आपने recently play की हैं उसके इलावा अगर आप किसी game को favorite में add करना चाते हैं आपको कोई game पसंद आ गी है तो आप favorite में भी add कर सकते हैं इधर आपको popular games को भी option देखने को मिल जाता है तो काफी दोस्तो कमाल की application है अगर आप घर में बैठे बैठे bore हो रहे हैं या दोस्तो अगर आप किसी relative वगारा के गई हैं और उदर भी आप bore हो रहे हैं तो simple आपने क्या करना है आपने इस app को open करना है और इधर से आके आपने game play कर लेना है उसके इलावा दोस्तो अगर आप bore होते हैं उस game से तो simple red color के button को दबाते जाओ और new new games खेलते जाओ तो काफी दोस्तो कमाल की application है अगर आप bore यत से बचना चाते हैं तो इस app को try कर सकते हैं तो बात करते हैं list की final and last application की इस application का name है masa wallpaper इस application में आपको live wallpaper देखने को मिल जाते हैं different category के इधर wallpaper देखने को मिल जाते हैं 3D wallpaper देखने को मिल जाते हैं तो जो भी आपको category पसंद है simple आप इधर से select कर सकते हैं उसके इलावा दोस्तो आपको मैं live wallpaper set करके दिखा देता हूं कि किस तरह के लगते हैं Live Wall Paper इस application में दोस्तों काफी कमाल के हैं, अगर आप किसी भी Wall Paper को set करना चाते हैं, simple आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले उस Wall Paper को download कर लेना है, download करने के बाद simple इस बटन पर click करना है, इस बटन पर click करके आप set कर सकते हैं, तो अगर आप दोस्तों Live Wall Paper की तलाश में थे, तो इस application को आप try कर सकते हैं, इसमें इतने ज़्यदा कमाल के आपको Live Wall Paper देखने को मिलते हैं, जो आपने शायद पहले ही कभी देखे हों, तो काफी दोस्तों कमाल की application है, अगर आप अपने mobile को look को totally तोर पे change करना चाते हैं, तो इस app को आप definitely try कर सकते हैं, तो उमीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर ये वीडियो पसंद आई, तो वीडियो को like करना, channel को subscribe करना, bell के icon को लाजमी दबाना, comment box मुझे comment करके लाजमी बताना ये वीडियो कैसी लगी, मैं मिलूँगा आप लोगों से next वीडियो में, तब तक के लिए, bye bye,